Hello everyone, welcome to our channel join MNS academy. ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इस वीडियो में हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करने वाले हैं और ये क्वेश्चंस 2020 के हैं। ठीक है, आपको बहुत जगह मिल जाएगा लेकिन कहीं जगह भी कम्प्लीटली नहीं मिलेगा। मैंने इसमें सारे क्वेश्चंस कंबाइन कर दिए हैं। इससे ज़्यादा question I don't think so कहीं मिलेगा आपको, क्योंकि पेपर छः सेट्स हुए थे। 11 सितंबर एंड 15 सितंबर दो दिन पेपर हुआ था और तीन तीन सेट में हुआ था, तो छः सेट थे। तो हमारे पास जितने भी क्वेश्चन होते हैं वो मेमोरी बेस्ड होते हैं, एक ये और आपको डाउट रहता है। इस बार तो पेपर कंप्यूटर पे हुआ था, उससे पहले जब पेन पेपर वाला होता था, ओएमआर वाला, तो भी वो लोग क्वेश्चन पेपर नहीं देते थे। तो हम लोग स्टार्ट करते हैं और इससे पहले आप हमारा telegram channel join कर सकते हो, join MNS academy, और आप Instagram पे भी ज्वाइन कर सकते हो हमें। Instagram पे हमारा Username है at the rate M N S dot academy and you can also visit our store, join M N S academy store. आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। स्टार्ट करते हैं। ये सारे वन लाइनर के फॉर्म में ही है, क्योंकि मैंने जैसे अभी आपको आगे इतना एक्सप्लेन किया कि क्वेश्चन मिलता नहीं है, तो हमें जैसे मिला था हमने वैसे बना दिया था। तो आप बस इसमें देखो क्वेश्चन किस टाइप के आते हैं और मैंने आंसर भी सबके दिए हुए हैं, तो आप साथ में ही नोट बनाते जाओ, इससे आपको बहुत प्रॉफिट होगी क्योंकि MNS में क्वेश्चन रिपीट होते हैं। ओके, तो पहला था full form of N C E R T. N C E R T का फुल फॉर्म क्या होता है? National council of education research and training. Okay, national council of educational research and training. Next है full form of M R D. Okay, तो यहाँ पे आर होगा और यहाँ डी होगा। एम आर डी, तो इसका फुल फॉर्म होता है मिनिमल रेसिडुअल डिजीज़। ये क्या होता है? ये एक नेम दिया गया है ल्यूकीमिया के जो सेल्स होते हैं उनके नंबर को। ये वीडियो थोड़ा फास्ट चलेगा, अगर मैं सब सारे क्वेश्चंस को आपको एक्सप्लेन करने लगी तो काफ़ी लंबी हो जाएगी ये वीडियो, इसलिए। नेक्स्ट है full form of A L U. A L U का फुल फॉर्म होता है arithmetical logical unit. Next full form जो है वो है U R L. U R L का फुल फॉर्म होता है uniform resource locator. Okay, uniform resource locator. Next है ओ एस। ओ एस होता है ऑपरेटिंग सिस्टम। अगला है पिन। ये दो सेट में आया था I guess. Pin का होता है पोस्टल इंडेक्स नंबर। ये सारे जो छः सेट है उसके कंबाइन है, ये भी याद रखना आपको। अगला है C D M A. C D M A का फुल फॉर्म क्या होता है? इसका फुल फॉर्म होता है कोड डिवीजन मल्टीपल एक्सेस। ठीक है, तो कंप्यूटर में एग्जाम हुआ था तो कंप्यूटर से रिलेटेड काफ़ी सारे फुल फॉर्म देखने के लिए मिले थे। जैसे ओ एस हो गया, वो भी एक कंप्यूटर का है, ये भी कंप्यूटर से रिलेटेड है। ठीक है, अगला है, ये साइंस का क्वेश्चन है, the skull region articulates with the first vertebra is called. तो इसको बोलते हैं ऑसिपिटल कॉन्डाइल। अगला है who has won three Nobel prize. तो तीन नोबेल प्राइज़ किसको मिले हैं? International committee of red cross, इनको मिला था। और रेड क्रॉस से काफ़ी सारे क्वेश्चंस भी आए थे। इनको पहली बार मिला था 1917 में, फिर मिला है 1944 में और उसके बाद मिला है 1936 में। ठीक है, अगला है which sport is the Michael Jordan associated with. Sports person के काफ़ी क्वेश्चंस आए थे, तो यह है बास्केटबॉल से रिलेटेड।
अगला है where is the famous monument Victoria Memorial located? Victoria Memorial कहाँ है? तो विक्टोरिया मेमोरियल है कोलकाता, वेस्ट बंगाल में। अगला है what is the state has the highest literacy rate in India as per the census 2011? तो 2011 का सेंसस पूछा है। 2011 के हिसाब से केरला की हाईएस्ट लिटरेसी रेट थी जो कि थी 94%। और ये मैंने आपको काफ़ी सारे वीडियोस में बता दिया है कि 2021 में सेंसेक्स आने वाला है। अगर आ गया हमारे एग्जाम से पहले तो हमें वो वाला ही पढ़ना होगा, ठीक है। अगला कैपिटल ऑफ ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया का कैपिटल होता है कैनबरा। नेक्स्ट है which is the highest literacy award in India? India में हाईएस्ट लिटरेसी अवार्ड किसको बोला गया है? तो ये बोला है ज्ञानपीठ अवार्ड को। नेक्स्ट है what is the largest number of chromosome? Chromosome का लार्जेस्ट नंबर किस में पाया जाता है? तो ये एक फर्न है जिसका नाम है ओफिमोग्लॉसम रेटिकुलेटम, ठीक है। इसमें होते हैं 1260 क्रोमोसोम्स। नेक्स्ट है who is the author of book the inheritance of loss? तो इस बुक की राइटर कौन है पूछा है, तो ये है किरण देसाई। नेक्स्ट है which is the eastern and the western most state of India? India का most eastern and western state कौन सा है? तो ये है अरुणाचल प्रदेश और गुजरात। ऐसे ऑप्शंस दिए हुए थे, उसमें से आपको बताना है। नेक्स्ट है who won Durand Cup in 2020? 2020 में दुरंत कप किसने जीता था? तो ये जीता था गोकुलम केरला एफसी। इन्होंने मोहन बगान को हराया था। दुरंत कप किस चीज़ से रिलेटेड है, ये टीम किस चीज़ से रिलेटेड है? तो ये है फुटबॉल से, ठीक है। दुरंत कप होता है फुटबॉल से और ये बहुत ज़्यादा आता है एग्जाम में, नॉट ओनली MNS, काफ़ी सारे एग्जाम में मैंने इस कप के बारे में देखा है। नेक्स्ट है famous basketball player who died due to the corona virus. Corona virus की वजह से फेमस बास्केटबॉल प्लेयर की डेथ हो गई थी, वो कौन थे? तो ये थे डेविड एडवर्ड। नेक्स्ट है who won FIFA men under 17 world cup in 2019? 2019 का पूछा है। देखो जैसे 2020 में पेपर हुआ तो उसमें 2020 के भी क्वेश्चंस आए हैं और 2019 के भी Questions आए हैं। इसी तरीके से 21 में जब होगा तो 2020 के क्वेश्चंस भी पूछे जाएंगे और 21 के भी क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। तो जो 2019 में हुआ था ये ब्राज़ील ने जीता था फीफा का। फीफा किस चीज़ से रिलेटेड है? ये भी फुटबॉल से ही रिलेटेड है। नेक्स्ट है who won the 2019 men US Open? US Open किसने जीता था? तो ये जीता था राफेल नडाल ने। Do or die slogan given by whom? ये स्लोगन किसने दिया था? तो ये दिया था महात्मा गांधी जी ने। Who is the first deputy prime minister of India? India के फर्स्ट डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर कौन थे? तो ये थे सरदार वल्लभ भाई पटेल। अगला है Oasis is related to. Oasis किस चीज़ से रिलेटेड है? तो ये डेजर्ट में एक फर्टाइल लैंड एरिया होता है, उसको ओएसिस बोला जाता है। नेक्स्ट है Supreme Court settle dispute between centre and state in India by which jurisdiction. तो सुप्रीम कोर्ट जो है सेंटर और स्टेट के बीच में अगर कोई डिस्प्यूट हो गया तो उसको सेटल करता है, तो ये किस ज्यूरिडिक्शन के अकॉर्डिंग करता है? तो ये आर्टिकल 131 में लिखा हुआ है, इसके अकॉर्डिंग करता है, ठीक है। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का जो आर्टिकल 131 है उसमें।
लेगेसी ऑफ लर्निंग ये बुक किसने लिखी है? तो ये लिखी थी सविता छाबड़ा ने। नेक्स्ट है which country is called country of canal. ठीक है, निक नेम्स वेरी इंपॉर्टेंट, ये पाकिस्तान को बोलते हैं country of canal. Who head the high level technical committee of public health expert for COVID nineteen. COVID nineteen के लिए एक हाई लेवल कमेटी बनाई गई थी, ये किसने हेड किया था? तो ये किया था डॉक्टर वी के पॉल ने। अगला है summer Olympic 2020 is going to be held in, तो ये कहाँ होने वाले थे? टोक्यो जापान में। Next is who is known as the father of cell phone. Cell phone के फादर किसको बोलते हैं? तो ये बोलते हैं मार्टिन कूपर को। Next study of fossil is known as, fossils की स्टडी को क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं पेलियंटोलॉजी। ठीक है, पेलियंटोलॉजी। नेक्स्ट है स्टडी ऑफ सॉइल। काफ़ी सारे क्वेश्चन इस टाइप के आए थे, स्टडी ऑफ इसको क्या बोलते हैं, स्टडी ऑफ उसको क्या बोलते हैं। ये एक तरीके से वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन के अंदर आएगा। ठीक है, तो इसको बोलते हैं हम पीडियोलॉजी। पर नोट करने वाली ये बात है कि ये इंग्लिश में नहीं आया था, ये जी के पोर्शन में पूछा गया था। ठीक है, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन आपका इंग्लिश में आता है और ये एक तरीके से वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन ही है, बट ये पूछा गए थे ये क्वेश्चंस जी के में। अगला है स्टडी ऑफ साउंड। साउंड की स्टडी को क्या बोलते हैं? एकॉस्टिक। नेक्स्ट है first Nobel prize given in which year. First Nobel prize कौन सी ईयर में दिया गया था? तो ये गया था 1901 में। किसान दिवस और farmers day is on, Kisan day या फार्मर डे जो होता है ये किस दिन आता है? तो ये आता है ट्वेंटी थर्ड दिसंबर को। अगला है wooden doors are swell up during rain, this phenomenon is known as. तो ये साइंस का क्वेश्चन हो गया। जो वुडन डोर्स होते हैं वो स्वेल हो जाते हैं रेनी सीजन में, तो ये कौन सा फिनोमेना है? तो ये इसको बोलते हैं हम इम्बाइबिशन, इम्बाइबिशन। नेक्स्ट है what is the theme of world TB day 2020। World TB day 2020 का थीम क्या है? It's time. नेक्स्ट है lateral root arise from which part. Lateral root जो है ये कौन से पार्ट से अराइज होते हैं? तो ये होते हैं पेरिसाइकल, मेरिस्टेमेटिक टिश्यू से होते हैं पेरिसाइकल। ठीक है, वैट फुल फॉर्म, वैट का फुल फॉर्म पूछा है, वैल्यू एडेड टैक्स। देखो इतना इजी भी आता है और कुछ कुछ जैसे, जैसे वो था C A M A, C D M A जो था तो वो काफ़ी डिफिकल्ट था, पर वैट कितना ईजी है। तो, तो ये आपके सेट पे काफ़ी ज़्यादा डिपेंड करता है, किसी किसी सेट में इतने ईजी क्वेश्चंस पूछे थे तो किसी में ऐसे पूछे थे, इसलिए नॉर्मलाइजेशन का प्रोसेस बाद में अडॉप्ट किया जाता है। तो इसका फुल फॉर्म है वैल्यू एडेड टैक्स। नेक्स्ट है full form of M D R. इधर कंफ्यूजन थी एक्चुअली, जो पहले मैंने करवाया था आपको एम आर डी, ठीक है, तो कुछ बच्चे बोल रहे थे एम आर डी है, कुछ बोल रहे थे एम डी आर है, तो मैंने दोनों ही लेके डाल दिया है। एम आर डी का तो मैंने आपको स्टार्टिंग में ही करवा दिया, और एम डी आर का फुल फॉर्म होता है मेडिकल डिवाइस रिपोर्टिंग, ठीक है, मेडिकल डिवाइस रिपोर्टिंग।
अगला है which sports personality got Padma Vibhushan 2020। अभी 2021 का भी आ गया है तो आपको सारे 2021 के याद करने हैं अच्छे से, ठीक है। तो ये मिला था मैरी कॉम को। अगला है which personality got Padma Bhushan. हाँ, तो इसमें भी डाउट हो रहा था, काफ़ी बच्चे बोल रहे थे विभूषण है, कुछ बोल रहे थे भूषण है, तो मैंने दोनों ही लिख दिया। पद्म भूषण मिला था पीवी सिंधु को और पद्म विभूषण मिला था मैरी कॉम को। अगला है previous name of cricket world cup. जो क्रिकेट वर्ल्ड कप अभी हम जिसको बोलते हैं उसका प्रीवियस नेम क्या था? तो उसका प्रीवियस नाम था प्रूडेंशियल वर्ल्ड कप। इसी तरीके से एक और बार आया था आईसीसी जो है उसका प्रीवियस नेम क्या है। तो जो स्पोर्ट्स रिलेटेड क्वेश्चंस है उसको आपको काफ़ी ध्यान दे के करना होगा। अगला है interaction of human with the surrounding is called. जो ह्यूमन इंटरेक्ट करते हैं अपने सराउंडिंग से उसको क्या बोलते हैं? तो उसको बोलते हैं इकोसिस्टम। अगला है एसडी कार्ड फुल फॉर्म। जो फ़ोन में एसडी कार्ड होता है उसको क्या बोलते हैं? तो उसको हम बोलते हैं secure digital. Okay, secure digital. Next is smallest independent city in the world. Smallest independent city है वेटिकन सिटी। अगला है the molecule which has the highest percent of its ionic character among the following is. So there were some options, उसमें से ये करेक्ट था एच एफ और ये साइंस का हो गया। अगला है what is the new name of Feroz Shah Kotla stadium. Feroz Shah Kotla stadium का नया नाम क्या है? तो इसका नया नाम है अरुण जेटली स्टेडियम। नेक्स्ट है the entire collection of plant seeds having diverse allele is called. तो प्लांट्स और सीड्स का बहुत सारा कलेक्शन जिसकी बहुत ही अलग अलग एलील्स है उसको हम क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं जर्म प्लाज्म। नेक्स्ट है ये भी साइंस का है, तो साइंस एंड जीके मिक्स है इसमें, तो मैं बताती चलूँगी आपको। Which bacteria thought to be belong to the primitive atmosphere. कौन से बैक्टीरिया को सोचते थे कि ये बहुत ही प्रिमिटिव एटमॉस्फेयर से बिलोंग करता है? तो ये है साइनोबैक्टीरिया। अगला है which type of antibiotic gained by the child through maternal placenta. Maternal placenta से कौन सी एंटीबायोटिक मिलती है बच्चे को? तो ये मिलती है natural acquired passive immunity. Next है element in which conduction band is overlapped by the valence bond is called. तो ऐसे एलिमेंट जिसमें कंडक्शन बैंड ओवरलैप होते हैं वैलेंस बैंड से उन्हें क्या बोलते हैं? तो उन्हें बोलते हैं सेमीकंडक्टर्स, इंसुलेटर, कंडक्टर्स या सुपर सेमीकंडक्टर्स। तो उन्हें हम बोलते हैं कंडक्टर्स। नेक्स्ट है which is the highest civilian award in India. India में हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड कौन सा है? तो ये है भारत रत्न। अगला है which is the largest island in the world. World का लार्जेस्ट आइलैंड कौन सा है? तो ये है ग्रीनलैंड। और स्मॉलेस्ट आइलैंड कौन सा है? वो है बिशप रॉक। अगला है which technique is use to amplify small amount of DNA. Science का क्वेश्चन है अगेन, तो ये कौन सी टेक्निक है? पीसीआर, पॉलीमराइज चेन रिएक्शन।
नेक्स्ट है the method that can not be used for removing permanent hardness of water. Hardness जो होता है वाटर का, उसको रिमूव करने के लिए ये मेथड नहीं यूज़ हो सकता, तो वो होता है एडिंग कैस्टिक सोडा। अगला है what is the larva of mosquito called. तो मॉस्किटो के लार्वा को क्या बोलते हैं, तो उसको बोलते हैं विगलर। इस टाइप के अलग अलग क्वेश्चन आए थे, जैसे यहाँ पे मॉस्किटो दिया है तो उसकी जगह कुछ और दे दिया था और बोला था उसके लार्वा को क्या बोलते हैं। अगला है lymph is does not have. Lymph के पास क्या नहीं होता, लिम्फ के पास आरबीसी नहीं होती। Phenomena which work opposite to the linkage is, तो लिंकेज के अपोजिट कौन सा फिनोमेना वर्क करता है, तो उसको बोलते हैं हम क्रॉसिंग ओवर। अगला है famous hockey player who died recently. तो रिसेंटली मतलब ये ट्वेंटी ट्वेंटी का है ना, उसके अकॉर्डिंग बोला है। तो तब जिनकी डेथ हुई थी वो थी बलबीर सिंह कुल्लर। नेक्स्ट है total number of digit in pin code. Pin code में टोटल नंबर डिजिट कितने होते हैं, तो ये होते हैं सिक्स। अगला youth day is celebrated in the honour of. Youth day किसके ऑनर में सेलिब्रेट होता है, तो ये होता है स्वामी विवेकानंद के। अगला है mobile phone was invented by. तो ये पहले भी आया था कि सेलफोन किसने इन्वेंट किया है, तो ये एक और सेट में था कि मोबाइल फ़ोन किसने इन्वेंट किया है, तो ये है मार्टिन कूपर ने। अगला है who is the chairman of Rajya Sabha. Rajya Sabha का चेयरमैन किसको बोलते हैं, तो वाइस प्रेसिडेंट को बोलते हैं। ये पॉलिटिक्स का क्वेश्चन हुआ। अगला है city of garden is known as. City of garden के नाम से किसको जाना जाता है, तो ये जाना जाता है बेंगलुरु को। नेक्स्ट है chromite is found in which state. Chromite कौन से स्टेट में पाया जाता है, तो ये मिलता है उड़ीसा में। अगला है touching the sky with glory is the motto of. Mottos और स्लोगन काफ़ी आए थे इस बार, तो ये भी अच्छे से आप देख लेना एक बार, क्योंकि इसमें कुछ ज़्यादा याद करने का तो नहीं है। Touching the sky with glory, तो ये नेवी का तो नहीं होगा, एयरफोर्स का ही होगा, तो आप थोड़ा सा पढ़ोगे तो ये आपको याद रहेगा, ठीक है। तो ये किसका है, एयरफोर्स का, इंडियन एयरफोर्स। अगला है full form of I M F. I M F का फुल फॉर्म, तो ये होता है इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, ठीक है। क्या होता है, international monetary fund. Next is location of Mount Everest. Mount Everest कहाँ है ये पूछा था, तो ये है नेपाल में। अगला है largest desert in the world. World का लार्जेस्ट डेजर्ट क्या है, तो वो है Sahara. Next is in mask N ninety five, ninety five stands for. अभी कोरोना वायरस का पीरियड चल रहा था उस टाइम पे, तो ये जीके का क्वेश्चन है कि जो मास्क होता है एन नाइन्टी फाइव, इसमें नाइन्टी फाइव किस चीज़ के लिए स्टैंड करता है, तो ये किस चीज़ के लिए स्टैंड करता है, it can filter at least ninety five percent of airborne particle, ठीक है। नेक्स्ट है president of French is. French के या फ्रांस के प्रेसिडेंट कौन है, एम्यूलिन मैक्रॉन। तो, तो ये इस ईयर भी बहुत ज़्यादा न्यूज़ में थे, 2021 में अभी भी रिसेंटली ये बहुत न्यूज़ में थे, तो आपको इनका नाम याद रखना है, एम्यूलिन मैक्रॉन।
नेक्स्ट है who is the author of the book Vijayant at Kargil the biography of the war hero. तो ये एक बायोग्राफी है कारगिल वॉर के टाइम पे, तो ये किसने लिखी थी? ये लिखा है विजेंद्र नाथ थापा और नेहा द्विवेदी ने। नेक्स्ट है in which year world war one begin. जो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर था वो किस ईयर से स्टार्ट हुआ था? तो वो हुआ था 1914 से। नेक्स्ट है where was the first international earth summit held. Earth summit जो हुआ था वो सबसे पहली बार कहाँ पे हेल्ड हुआ था? तो ये हुआ था रियो डी जेनेरियो ब्राज़ील में और 1992 में हुआ था ये। अगला है what is the potentiometer wire made of. तो पोटेंशियोमीटर का जो वायर होता है किस चीज़ से बना होता है? तो ये कॉपर से बना होता है। नेक्स्ट है tennis best player of the year award 2019, ये किसको मिला था ईयर 2019 का? तो ये मिला था रॉजर फेडरर को। Which is, which of the following was adopted from the Mauryan dynasty in the emblem of government of four India. तो मौर्यन डायनेस्टी से ये हमारा हमने लिया है जो इंडियन गवर्नमेंट का एम्बल है इंडिया का। तो जो ये फोर लॉयन वाला एम्बल है ना हमारा, जिसमें चार आपको सिक्के पे भी दिखेगा, तो ये लिया गया है मौर्यन डायनेस्टी से। अगला है rice bowl of India. Rice bowl of India किसको बोलते हैं? तो कृष्णा गोदावरी डेल्टा रीजन वाला जो रीजन है उसको राइस बॉल बोलते हैं। ऑप्शन में यही था, ठीक है। नेक्स्ट है मिशन इंद्रधनुष इज फॉर। जो मिशन इंद्रधनुष है ये किस चीज़ के लिए है? To ensure fully immunization with all available vaccine for children. तो जितनी भी वैक्सीन अवेलेबल है उन सबसे जो बच्चे हैं उनको इम्यूनाइज कर दिया जाए। अगला है if the kinetic energy of an object is increase 4 time what will be the increment of the momentum. तो मोमेंटम क्या हो जाएगा? अनचेंज रहेगा, 4 टाइम बढ़ जाएगा, 2 टाइम बढ़ जाएगा या 3 टाइम बढ़ जाएगा? तो 2 टाइम बढ़ जाएगा। यहाँ पे लगेगा P is equals to M V. Next है who is the FIFA's best player of 2020। 2020 का बेस्ट प्लेयर कौन था फीफा का? तो ये थे Lionel Messi. Bryology is the study of, bryology किसकी स्टडी को बोलते हैं? तो ये बोलते हैं study of moss and liverworts को। नेक्स्ट है Alice adventure in Wonderland is written by, ये किसने लिखा? तो ये लिखा है लुइस कैरोल ने। नेक्स्ट है science, chemical name of vitamin B two. Vitamin B two का केमिकल नेम क्या होता है? विटामिन वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक, बहुत ध्यान से सारे विटामिन, उससे डिजीज़ क्या होती है डेफिशिएंसी से, और उनके साइंटिफिक नेम या केमिकल नेम याद करने हैं। तो ये है रैबोफ्लाविन। अगला है which vitamin help in blood clotting. कौन सा विटामिन ब्लड क्लॉटिंग में हेल्प करता है? तो वो होता है विटामिन के। नेक्स्ट है which growth hormone responsible for leaf fall in plants. जो पत्ते गिरते हैं, पतझड़ वाला जो चीज़ होता है, ये कौन से हार्मोन की वजह से होता है? तो ये होता है इथिलीन।
नेक्स्ट है which ice sheet are melting six time faster than nineteen nineties. तो ये करंट अफेयर या जीके का क्वेश्चन था और ये काफ़ी डिफिकल्ट क्वेश्चन था। तो ये कहाँ का हो रहा है? Greenland ice sheet. तो आप एक और चीज़ नोटिस की अगर आपने, तो ये जो ग्रीनलैंड है इसी पे बेस्ड पहले भी एक क्वेश्चन आया था। इसी तरीके से एक स्विमर थे माइकल फिलिप्स, उनसे रिलेटेड हर सेट में क्वेश्चन आया था। तो जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है ना उससे हर सेट में ही आपको क्वेश्चन देखने के लिए मिलेगा। तो ये करंट का टॉपिक उस टाइम चल रहा था, तो इसलिए इस टॉपिक से रिलेटेड दो या तीन सेट में क्वेश्चंस दिए गए थे। अगला है where is the Maori are found in. तो मायोरी क्या है, एक एक ट्राइब था, ठीक है। तो इसलिए मैंने इस बार आपको बोला था कि ट्राइब वाला जो टॉपिक है वो आपको अच्छे से करना है, क्योंकि पिछले बार तीन सेट में ट्राइब से रिलेटेड क्वेश्चन आए थे अलग अलग। तो ये मायोरी जो ट्राइब है ये कहाँ पे पाई जाती है ये हमसे पूछा था। तो ये एक न्यूजीलैंड की ट्राइब है। सोचो इंडिया की भी नहीं दी थी, बाहर की दी थी, तो आप इंडिया की तो एटलीस्ट करके रखो। अगला है project zero was launched by which company. Project zero जो था ये किसने लॉन्च किया था? ये अमेजन ने लॉन्च किया था। अगला the coldest planet in the solar system. Solar system में कोल्डेस्ट प्लैनेट कौन सा है? तो ये है नेपट्यून। सन से इतने दूर है तो वैसे भी आप तुक्का भी लगा सकते थे कि वही कोल्डेस्ट होगा। अगला है two days before yesterday was Friday, then what will be the day after tomorrow. ये रीजनिंग का क्वेश्चन है, ठीक है। और इधर इस साल भी लिखा हुआ है कि जनरल इंटेलिजेंस, वहाँ पे जीके नहीं लिखा सिर्फ कि आपको सिर्फ करंट अफेयर और स्टैटिक जीके से आएगा, उधर जनरल इंटेलिजेंस लिखा है। तो रीजनिंग करके जाना, अगर नहीं आया कोई प्रॉब्लम नहीं है, बाद में आपको लगेगा अगर पेपर में आ गया कि मैंने कर लिया होता, तो उससे बेटर है कि आप पहले से ही प्रिपेयर करके रखो। तो इसका आंसर होगा मंडे। अगला है फाउंडर ऑफ रेड क्रॉस या हेड ऑफ रेड क्रॉस। तो रेड क्रॉस से रिलेटेड भी तीन सेट में क्वेश्चंस थे। तो इनका नाम था पीटर मॉरर, ठीक है। रेड क्रॉस डे कब मनाया जाता है, रेड क्रॉस को कितने बार अवार्ड नोबेल प्राइज़ मिला है और फाउंडर कौन है उनका। तीन क्वेश्चन हो गए रेड क्रॉस से। अगला है anti terrorism day is observed in. तो एंटी टेररिज्म डे कब देखा जाता है? तो ये होता है ट्वेंटी फर्स्ट मई को। नेक्स्ट है Nobel peace prize in twenty nineteen. Nobel peace prize twenty nineteen में मिला था अबी अहमद अली को, ठीक है, Abiy Ahmed Ali. Next is dot test treatment is used for. तो ये किसके लिए यूज़ होता है? ट्यूबरक्लोसिस के लिए। फुल फॉर्म क्या है? Directly observe treatment short course. Who give slogan चलो दिल्ली? चलो दिल्ली वाला स्लोगन किसने दिया था? तो सुभाष चंद्र बोस जी ने दिया था। Egg shell is made up of. Egg shell किससे बनता है? तो कैल्शियम कार्बोनेट से बनता है। Which bacteria help to convert milk into curd? Very easy question, lactobacillus. Only women who won twice Nobel prize in different field. एक ऐसी वुमेन जिनको दो बार नोबेल प्राइज़ मिला है वो भी डिफरेंट डिफरेंट फील्ड में, और ये ओनली वुमेन है, मैरी क्यूरी, और इनको फिजिक्स एंड केमिस्ट्री में भी मिला है।
नेक्स्ट है which thing got first G I tag in India. तो कौन सा चीज़ है जिसको पहला, पहली बार जी I tag मिला था इंडिया में? तो वो है दार्जिलिंग टी। दार्जिलिंग की जो टी है उसको सबसे पहली बार मिला था। Who has won the most Olympic gold medal? Olympic gold medal सबसे ज़्यादा किसको मिला है? तो ये थे माइकल फिलिप्स, ठीक है, फास्टेस्ट स्विमर ऑफ यूएसए, इनको सबसे ज़्यादा गोल्ड मेडल मिला था। Chemical nature of on earth was explain by which scientist? किस साइंटिस्ट ने ये एक्सप्लेन किया था केमिकल नेचर ऑफ अर्थ? तो ये था ओपेरिन एंड हेल्डन ने। अगला है DNA is separated by, DNA किस चीज़ से सेपरेट होता है? तो ऑप्शन के हिसाब से इधर आएगा जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस। अगला है फिजिक्स का, mirage is form due to, mirage किसकी वजह से फॉर्म होता है? Total internal reflection of light, ठीक है, total internal reflection of light. Next one is cellular respiration in animal occur in, animals में सेलुलर रेस्पिरेशन कहाँ होती है? तो ये होती है माइटोकॉन्ड्रिया ऑफ सेल्स में। नेक्स्ट है in which part of the cell और विच ऑर्गेनील्स सिंथेसिस प्रोटीन, तो प्रोटीन कहाँ सिंथेसिस होता है, किस पार्ट में या किस ऑर्गन में, सेल में, ये पूछा है तो ये होता है राइबोसोम में। अगला है gold can be dissolve in, gold किस में डिजॉल्व हो सकता है? गोल्ड डिजॉल्व हो सकता है एक्वा रीजिया में। अगला है we when we transfer the wanted gene in transgenic species to grow the multiple expected copy the phenomenon is called. तो इस फिनोमिनन को क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं बैक्टीरियल ट्रांसफॉर्मेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन है which blood cell do not contain nuclei, कौन से ब्लड सेल में न्यूक्लियाई नहीं होता है? तो ये आरबीसी में नहीं होता है, ठीक है, या एरिथ्रोसाइट्स। नेक्स्ट है which Indian women to cross seven sea, very important question. Sea के ऊपर, स्विमर्स के ऊपर काफ़ी क्वेश्चन आए थे, तो ये थी भूला चौधरी। नेक्स्ट है sodium and chlorine form which type of bond in sodium chloride. Sodium और क्लोरीन जब मिलते हैं तो कौन सा बॉन्ड फॉर्म होता है? तो ये होता है आयनिक बॉन्ड। नेक्स्ट है who is known as the father of taxonomy, किसको हम फादर ऑफ टैक्सोनॉमी बोलते हैं? तो ये बोलते हैं कार्लियस लीनियस को। Next is which is known as the graveyard of RBC, किसको ग्रेवयार्ड ऑफ आरबीसी बोलते हैं? तो हम बोलते हैं स्प्लीन्स को। अगला है colourless plastids are known as, जो कलरलेस प्लास्टिड्स होते हैं उनको क्या बोला जाता है? उनको बोलते हैं ल्यूकोप्लास्ट। अगला है फास्ट साइट और long sightedness eye defect is known as. तो अभी मैंने आपको बताया था कि फिजिक्स का ये फेवरेट टॉपिक है, इससे तो क्वेश्चन आता ही है आई डिफेक्ट से, ठीक है, तो इसको बोलते हैं हम hypermetropia. Next is Dada Saheb Phalke award recipient in 2019। 2019 में दादा साहब फाल्के अवार्ड किसको मिला था? तो ये मिला था अमिताभ बच्चन को।
Next is thermoregulation is associated with which gland. Thermoregulation जो है किस ग्लैंड से रिलेटेड है? तो ये तो है हाइपोथैलेमस से। अगला है IPL 2020 is held in which in which country. तो 2020 का जो आईपीएल था वो कौन सी कंट्री में हुआ था? वो हुआ था यूएई में। Next one is Gir National Park is situated in. Gir National Park कहाँ पे है? नेशनल पार्क भी काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, हर साल इससे तो क्वेश्चन आता ही है। तो गिर नेशनल पार्क और जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है ये दोनों ही गुजरात में सिचुएटेड है। अगला name the first Indian satellite. First Indian satellite जो है वो है Aryabhata. Paralympic is held for which category of people. तो जो पैरा ओलंपिक्स होते हैं किस कैटेगरी ऑफ पीपल के लिए होते हैं? तो ये पैरा ओलंपिक जो होता है ये वैसे एथलीट्स के लिए होता है जिनमें किसी टाइप की डिसेबिलिटीज़ होती है या उनके मसल पावर्स इनेबल होते हैं, इम्पेयर होते हैं। अगला है इन ए रो, ये भी रीजनिंग क्वेश्चन है। In a row the position of tree is fifth from either side of the row, ठीक है। Then how many tree are there in a row. बोला एक लाइन में ऐसे ट्री लगा हुआ है, ठीक है, एक ट्री है उसका पोजीशन फिफ्थ है इधर से भी और इधर से भी, तो टोटल कितने ट्री है? तो इसके इधर भी चार होगा और इधर भी चार होगा, तो फोर प्लस फोर एट और ये है फिफ्थ पोजीशन पे, तो ये आ गया नाइन, तो टोटल कितना हो गया नाइन। अगला most suitable method to inject DNA in a cell. अगर किसी सेल में हमें डीएनए इंजेक्ट करना है तो मोस्ट सूटेबल मेथड क्या है? तो वो है माइक्रो इंजेक्शन। अगला है pupa of mosquito is called. तो मॉस्किटो का जो प्यूपा होता है उसको क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं हम tumbler. Next question is when we add catalyst to the reaction we increase it. जब कैटलिस्ट ऐड करते हैं किसी रिएक्शन में तो क्या होता है? It increases the reaction rate by lowering the activation energy for a reaction. वो उस रिएक्शन की रिएक्शन रेट को इंक्रीज करता है एक्टिवेशन एनर्जी को कम करके। अगला है how many pairs of cranial nerves are present in human body. Human body में कितने पेयर्स ऑफ क्रेनियल नर्व्स होते हैं? तो 12 पेयर्स ऑफ क्रेनियल नर्व्स होते हैं ह्यूमन बॉडी में। यहाँ पे बताया भी है कि कौन कौन से होते हैं, आप एक बार रीड कर लो इसको। Next is which planet is known as red planet. So ये देखो कितना बेसिक सा क्वेश्चन है और ये भी आया हुआ है। तो ये कौन सा होता है? मार्स। मार्स को हम रेड प्लैनेट बोलते हैं और इसको रेड प्लैनेट इसलिए बोला जाता है कि मार्स की जो मिट्टी होती है, सॉइल, वो रेड कलर की दिखती है। Next is in which state Mother Teresa University situated. So ये थोड़ा डिफिकल्ट क्वेश्चन था क्योंकि किसी की हम बायोग्राफी पढ़ के इतना डीप में नहीं पढ़ते हैं, तो ये एक तरीके से मैं बोल सकती हूँ कि डिफिकल्ट क्वेश्चन था। तो ये पूछा है इसमें कि मदर टेरेसा यूनिवर्सिटी जो है वो कहाँ पे सिचुएटेड है। तो जो मदर टेरेसा वुमेंस यूनिवर्सिटी है कोडईकनाल में, ठीक है, और ये साउथ इंडिया में है। ये जो यूनिवर्सिटी है मदर टेरेसा की, ये 1984 में बनी थी।
Next is in green part, जो ग्रीन कलर होता है प्लांट्स में, लीव्स में, उसमें कौन सा एलिमेंट प्रेजेंट होता है, विच एलिमेंट इज़ प्रेजेंट। तो जो ग्रीन पिगमेंट होते हैं लीफ के उसको क्लोरोफिल बोलते हैं और उसमें मैग्नीशियम प्रेजेंट होता है। Next is which country is newly formed, कौन सी कंट्री है जो न्यूली फॉर्म्ड है, यह आया था। तो जो न्यूएस्ट इंटरनेशनल रिकॉग्नाइज्ड कंट्री है वर्ल्ड की वो है एक African country of South Sudan. इसको इंडिपेंडेंस डिक्लेयर किया गया था जुलाई 9 2011 में। तो अभी के हिसाब से सबसे न्यूली फॉर्म्ड कंट्री यही है। Next is Arjun award was started in which year. तो जो अर्जुन अवार्ड है ये किस ईयर स्टार्ट हुआ था? तो ये 1961 में सबसे पहली बार दिया गया था by ministry of youth affair and sports. Government of India ने इसको रिकॉग्नाइज किया था as a outstanding achievement in national sports. तो जो नेशनल स्पोर्ट्स में अच्छा करता है, अर्जुन से ही आप पता लगा सकते हो अर्जुन क्या थे, एक धनुर्धर थे ना, तो एक तरीके से स्पोर्ट्स में आया वो, तो ये अवार्ड स्पोर्ट्स के लिए दिया जाता होगा। ऐसे भी आ सकता था क्वेश्चन या आ सकता है कि अर्जुन अवार्ड किस चीज़ से रिलेटेड है, तो तब आपको वहाँ पे स्पोर्ट्स से करना होगा। अगला है the process of converting sugar into alcohol is known as. Sugar को अल्कोहल में कन्वर्ट करते हैं उस प्रोसेस को क्या बोलते हैं? तो उसको हम बोलते हैं fermentation. Next is in which force work is not done. कौन सा फोर्स है जिसमें वर्क डन नहीं होता है? तो if the force is perpendicular to the direction of displacement work done is zero. तो यहाँ पे वर्क डन नहीं माना जाता अगर जो फोर्स है वो परपेंडिकुलर है डायरेक्शन के, तो तो वहाँ पे कोई वर्क डन नहीं माना जाता। Next is Kaziranga national park is famous for. तो अभी यहाँ पे ये नहीं पूछा कि वो कहाँ पे है, ठीक है, यहाँ पे क्वेश्चन थोड़ा घुमा दिया है। तो किस चीज़ के लिए फेमस है? वन हॉर्न राइनोस के लिए फेमस है। आप मुझे ये कमेंट करके बताओ कि काजीरंगा नेशनल पार्क है कहाँ, ठीक है। ये नेशनल पार्क बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं स्टार्टिंग से ही बोल रही हूँ क्योंकि इससे श्योर क्वेश्चन आता है। Important dates and theme and national park, इससे क्वेश्चन आता ही है। तो आप मुझे कमेंट करके बताओ कि ये कहाँ पे है। अगला है pacemaker is normal heart known as. जो कोई नॉर्मल हार्ट है उसमें जो पेस मेकर होता है वो क्या होता है? तो वो होता है साइनो आर्ट्रियल या एस ए नोड, ठीक है। अगला है सारे जहाँ से अच्छा, ये जो सॉन्ग है ये किसने लिखा है? तो ये जो सॉन्ग है ये लिखा है अल्लामा मोहम्मद इकबाल ने। Next one is Konkan naval exercise is between India and which country. तो इंडिया और कौन सी कंट्री के बीच में ये एक्सरसाइज होती है? आपको सारी एक्सरसाइज इंडिया की जो होती है स्पेशली किस कंट्री के साथ वो याद करनी है, ठीक है। बाकी कंट्रियों का अगर नहीं भी करोगे तो इंडिया की किस किस कंट्री के साथ कौन सी एक्सरसाइज होती है वो याद करनी है। तो ये होती है यूके के साथ।
और ये कौन सी नेवल एक्सरसाइज, जैसे मिलिट्री एक्सरसाइज और एयरफोर्स एक्सरसाइज अलग अलग होती है। अगला है Dronacharya award is given to. तो ये द्रोणाचार्य अवार्ड किसको देते हैं? तो जो भी स्पोर्ट्स हो, कोचेज़ होते हैं उनको देते हैं, outstanding coaches in sports and games. तो द्रोणाचार्य कौन थे? ये गुरु थे ना, तो कोच एक तरीके से क्या होता है, गुरु ही होते हैं स्पोर्ट्स प्लेयर्स के लिए। अगला है fastest swimmer of the world. So इनके ऊपर काफ़ी सारे क्वेश्चन आए थे, हर सेट में ही क्वेश्चंस थे। तो ये है माइकल फिलिप्स। अगला है who won twenty eight twenty three gold medal in Olympic. तो टोटल इन्होंने ट्वेंटी एट मेडल्स जीते थे, उसमें से ट्वेंटी थ्री जो थे वो गोल्ड मेडल थे। तो ये भी कौन है? ये भी है माइकल फिलिप्स। माइकल फिलिप्स कौन सी कंट्री के हैं? You have to comment and tell me. Next है international day of human space flight. तो ये आता है ट्वेल्थ अप्रैल को। नेक्स्ट है right to move in S C. S C मतलब यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट को बोला है, is mentioned in which article. तो ये है आर्टिकल थर्टी टू से थर्टी फाइव में मेंशन है। Right to the constitutional remedies thirty two to thirty five empowers the citizen to move to a court of law in case of any denial of the fundamental rights. So अगर आपको लग रहा है कि आपका कोई केस है जिसमें आपका कोई फंडामेंटल राइट डिनाइल हो रहा है तो आप सुप्रीम कोर्ट में मूव कर सकते हो। अगला है which river cross the equator twice. कौन सा रिवर है जो इक्वेटर को दो बार क्रॉस करता है? तो ये है कॉन्गो रिवर। नेक्स्ट है first Indian women to receive Booker Prize in India. India की कौन सी फर्स्ट वुमेन थी? इस ये आता है सुपरलेटिव्स में, और ऐसे क्वेश्चंस आते हैं, फर्स्ट वुमेन कौन था, फर्स्ट मैन कौन था, ठीक है। तो बुकर प्राइज़ मिला था, तो ये है अरुंधति रॉय, इनको बुकर प्राइज़ मिला था नाइनटीन नाइन्टी सेवन में, ठीक है। और जो इनकी बुक थी उनका नाम क्या था? The God of Small Things. तो इस बुक के लिए इनको प्राइज़ मिला था। इनके और भी काफ़ी इंपॉर्टेंट बुक्स हैं, वो भी आपको एक बार देखना होगा। नेक्स्ट है director general of WHO. WHO क्या है? World health organisation. इसके डायरेक्टर जनरल कौन है? तो इसके डायरेक्टर जनरल है, तो इनका नाम है डॉक्टर टेड्रोस एडहेनोम। अभी भी आ सकता है बिकॉज अभी भी कोविड का पूरी तरीके से सिचुएशन क्लोज नहीं हुआ है। पिछले बार ये न्यूज़ में काफ़ी थे, ठीक है। तो ये एक तरीके से करंट अफेयर का बोल सकते हो क्वेश्चन है। अगला है upper limit for P M J K B Y. P M J K B Y क्या है? सो इसका फुल फॉर्म है प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना, ठीक है। तो इसके लिए अपर लिमिट क्या है ये पूछी थी। तो मैक्सिमम जो है वो पचास साल के होना चाहिए और मैक्सिमम कवरेज एज जो है वो फिफ्टी फाइव।
एंट्री एज 50 और कवरेज एज 55। नेक्स्ट है जनता कर्फ्यू जो है ये कौन से डे से इम्प्लीमेंट हुआ था? तो ये हुआ था 22 मार्च 2020, ये भी याद रखना है। तो 2020 में जनता कर्फ्यू लगा था 22 मार्च से। नेक्स्ट है on 12 January 2020 which hockey player died. तो किस हॉकी प्लेयर की डेथ हो गई थी 12 जनवरी को? तो ये थे बलबीर सिंह कुल्लर। तो ये जो एमिनेंट पर्सनालिटीज़ होती है और इनकी डेथ हो जाती है, न्यूज़पेपर में आता है, तो इसको बोलते हैं ऑबिचुरीज। आपको ये पढ़ना है because ऐसा क्वेश्चन हर सेट में आया था, किसी ना किसी सेट में आया था, ऑब्वियसली सेम पर्सन का नहीं आया था, अलग-अलग लोगों का आया था, तो इसलिए आपको याद रखना है। अगला है which famous basketball player died this year. Again इसी टाइप का क्वेश्चन। सो ये जो दिस ईयर बोला है ये 2020 के लिए बोला गया है, तो इनका नाम था कोब ब्रायंट। अगला है सैटेलाइट ऑफ अर्थ। तो सैटेलाइट से यहाँ पे आर्टिफिशियल सैटेलाइट की बात हो रही है। ये पहली आर्टिफिशियल सैटेलाइट थी और इसका नाम था Sputnik 1। नेक्स्ट इज हाईएस्ट या tallest hill of South India, तो ये थी अनाईमुडाई। नेक्स्ट है ground water is polluted by which element according to recent study. तो ये रीसेंट स्टडी के अकॉर्डिंग बताना था कि जो ग्राउंड वाटर है वो कौन से एलिमेंट से पोल्यूटेड होता है, तो ये है boron. RBI note have how many language. तो जो नोट होती है आरबीआई की तरफ से इशू, उसमें कितने लैंग्वेज होते हैं? तो 15 लैंग्वेज होते हैं उसमें। नेक्स्ट है फर्हर इज़ नेम ऑफ, ये किसका निक नेम एक तरीके से बोल सकते हो था, ये एक्चुअली निक नेम नहीं था, मिडल नेम था, ठीक है, हिटलर का। पर जो एमिनेंट पर्सनालिटी होती है उनके निक नेम्स या उनको किस नाम से जाना जाता है और वो आपको याद रखना होगा। अगला है accessory gland which finds only in male mammal. तो कौन सा एसेसरी, एसेसरी ग्लैंड है जो सिर्फ मेल मैमल्स में ही पाया जाता है? तो ये है bulbourethral gland. Next is catalyst property shown by which type of RNA during translocation. तो कैटलिटिक प्रॉपर्टी कौन सा आरएनए शो करता है ट्रांसलोकेशन के टाइम पे? तो ये होता है R R N A. R R N A में कैटलिटिक प्रॉपर्टी शो होती है। अगला है blood clotting is prevented in blood vessel by which factor. तो हमारी जो ब्लड वेसल्स होती है उसमें ब्लड क्लॉटिंग नहीं होती है, तो ये कौन प्रिवेंट करता है? तो ये होता है थ्रोम्बिन्स के वजह से। नेक्स्ट है silk formed by silk worm on which stage. तो कौन सी स्टेज पे सिल्क फॉर्म होता है पूछा है, तो ये होता है प्यूपा स्टेज पे।
अगला है when one organ change its shape is called. कोई एक ऑर्गन है जो अपना शेप चेंज कर रहा है तो उसको बोलते हैं morphogenesis. Next one is regeneration power of an organism due to which cells. तो ये कौन से सेल्स की वजह से होता है? प्लूरोपोटेंट स्टेम सेल्स की वजह से ये जो रीजनरेशन वाली पावर आती है। इस पर भी दो क्वेश्चंस आए थे। नेक्स्ट है why does carbon form many compound. जो कार्बन है ये इतने सारे कंपाउंड कैसे फॉर्म करता है? Because of its property known as catenation. तो एक प्रॉपर्टी होती है कैटिनेशन, उसकी वजह से कार्बन जो है बहुत सारे कंपाउंड फॉर्म कर पाता है। नेक्स्ट है bones in cervical and thoracic respectively. So cervical में सेवन होते हैं एंड थोरैरिक में ट्वेल्व होते हैं। Next is what was Rowlatt Act. ये एक्ट क्या था? तो ये एक्ट था the Rowlatt Act was passed by the British government to increase their grip on power over common folk. तो जो नॉर्मल आम आदमी थे उन लोगों के ऊपर ब्रिटिश अपनी पावर इंक्रीज करना चाहती थी, तो ये उन लोगों ने एक एक्ट पास किया था। इस एक्ट में बहुत कुछ था, आप अच्छे से रीड कर सकते हो। तो बेसिकली वो किसी को भी जेल में डाल सकते थे बिना कोर्ट ट्रायल के, और ऐसी बहुत सारी चीज़ें थी जिससे उनका पावर ज़्यादा हो कॉमन लोग पे। एक तरीके से वो लोगों को बस सप्रेस करना चाहते थे। जैसे आपने काफ़ी सारी जो इंडिपेंडेंट के ऊपर मूवीज़ बनी होंगी उसमें देखा होगा वो लोग किसी भी किसी को भी उठा के जेल में डाल देते थे। गांधी जी जो थे वो भी कितने बार जेल गए थे, सुभाष चंद्र बोस जी, ये सब कितने बार जेल गए। Next one is vertical distribution of species called as. जो वर्टिकल डिस्ट्रीब्यूशन होती है स्पीसीज को क्या बोलते हैं? तो उसको बोलते हैं स्ट्रैटिफिकेशन। अगला है what does it mean if the BOD of water body is less than five P P M. तो अगर किसी वाटर बॉडी का बॉड क्या होता है? सो ये जो बी ओ डी है इसका मतलब क्या होता है? बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड। तो अगर लेस है इसका फाइव पी पी एम से तो उसमें क्या है? द वाटर हैविंग बॉड या B O D less than five P P M is rich in dissolved oxygen. तो उसमें डिजॉल्व्ड ऑक्सीजन की मात्रा ज़्यादा पाई जाएगी। नेक्स्ट है the day of commencement of constitution of India, किस दिन से लागू हुआ था ये पूछा है। तो ये था जनवरी ट्वेंटी सिक्स नाइनटीन फिफ्टी से, इस दिन से जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन था वो इफेक्ट में आया था। Who was the first election commissioner of India? India के फर्स्ट इलेक्शन कमिश्नर कौन थे? तो ये थे सुकुमार सेन।
अगला है longest phase in cell division. Cell division में लॉन्गेस्ट फेज कौन सा होता है? तो ये होता है interphase. Interphase is the longest part of the cell cycle. This is when the cell grow and copy its DNA before moving into mitosis. Mitosis में जाने से पहले सेल यहाँ पे ग्रो करता है और अपने डीएनए को कॉपी करता है, ठीक है। अगला है the speaker of Lok Sabha can ask a member of house to stop speaking and let another member speak. The phenomenon is known as. तो जो लोकसभा के स्पीकर होते हैं वो किसी एक मेंबर को बोल सकते हैं कि अभी तुम चुप करो बोलना, और दूसरों को बोल सकते हैं कि हाँ अभी तुम बोलो, तुम्हें क्या बोलना है। तो ये जो प्रोसेस है, ये फिनोमेना है, तो इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं यील्डिंग द फ्लोर, ठीक है, यील्डिंग द फ्लोर। ये भी एक तरीके से कह सकते हैं डिफिकल्ट क्वेश्चन था। अगर आपने पॉलिटी का कुछ भी नहीं पढ़ा तो आपको तो ये बिल्कुल भी नहीं आया होगा। अगला है the name of the bond present between polysaccharides. Polysaccharides के बीच में कौन सी बॉन्ड प्रेजेंट होती है? तो ये थी ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड। अगला है ratio of maximum and minimum wavelength in Balmer series. जो बाल्मर सीरीज है उसमें मैक्सिमम और मिनिमम वेवलेंथ की रेशियो क्या है? तो रेशियो है five ratio nine. Next is which of the following does not give Benedict test. तो ऐसे ऑप्शंस दिए थे, उसमें से बताया था कि बेनेडिक्ट टेस्ट कौन सा नहीं देता, तो हमारे पास ऑप्शंस नहीं थे, तो मैं आपको बस ये बताना चाहती हूँ कि जो नॉन रिड्यूसिंग शुगर्स होते हैं वो बेनेडिक्ट टेस्ट नहीं देते। तो ऑप्शंस में से आप देख लेना, जो भी ऑप्शन आएगा उसमें से अगर नॉन रिड्यूसिंग शुगर हुआ वो, तो आपका करेक्ट आंसर वही हो जाएगा। जैसे कि फॉर एग्जांपल हम बोल सकते हैं starch. Which compound show cis and trans isomerism. तो कौन से कंपाउंड होते हैं? Alkenes and cyclic compound can exhibit cis and trans isomerism. तो जो एल्कीन्स है और साइक्लिक कंपाउंड है वो शो करते हैं। अगला है which couple has won Nobel prize. कौन से कपल है जिनको नोबेल प्राइज़ मिला है? तो ये है एस्टर डेफ्लो एंड अभिजीत बैनर्जी, इन दोनों को मिला है। किस फील्ड में मिला है? You have to comment and tell me. Next is highest densely populated state कौन सा है? तो ये है Bihar. Next is largest ore mine, iron ore mine, तो यह है झारखंड में। टेन्योर ऑफ राज्यसभा, तो छः ईयर का होता है राज्यसभा का tenure. Next is what is hydroponic. Hydroponic क्या है? Hydroponic is a type of horticulture and a subset of hydroculture which is a method of growing plants. तो ये एक प्लांट ग्रो करने का मेथड है, ठीक है। यूजुअली क्रॉप विदाउट सॉल्ट, इसमें कोई सॉइल नहीं होता, एक तरीके से पानी, ये तो है ही एनसीईआरटी में ही है, डायग्राम भी दिया हुआ है, ठीक है। मिनरल सोल्यूशन और न्यूट्रिएंट सोल्यूशन एक एक्वस मीडियम में डाल के पौधे उगाते हैं।
नेक्स्ट है constitutional monarchy found in. Constitutional monarchy कहाँ कहाँ पाया जाता है? तो ये काफ़ी सारी कंट्री में पाया जाता है, ठीक है। एंड अभी मैंने यहाँ पे सिर्फ ब्रिटेन ऊपर इसलिए लिखा है क्योंकि ऑप्शन में शायद सिर्फ ब्रिटेन था, लेकिन बाकी इतनी सारी कंट्री है जैसे Belgium, Cambodia, Jordan, Netherland, Norway, Spain, Sweden and Thailand, इन सारी कंट्री में कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की पाई जाती है। Next is first president of INC. INC के फर्स्ट प्रेसिडेंट कौन थे? After the party foundation in 1885, 1885 में पार्टी बनी थी, तो वोमेश चंद्र बैनर्जी जो थे ये इसके फर्स्ट प्रेसिडेंट बने थे। Next is which states according to census twelve two thousand eleven has least literacy rate. तो अभी मैंने बहुत बार बताया, अभी 2021 में आएगा, ठीक है। अगर एग्ज़ाम से पहले आ गया तो सारा डाटा आपको 2021 का पढ़ना होगा। ये जो सेंसस का रिपोर्ट है ये 10 साल के बाद आता है। तो 2011 के हिसाब से जो राजस्थान था ये लोएस्ट था मेल लिटरेसी में, और जो बिहार था ये लोएस्ट था फीमेल लिटरेसी में। अगला है फिरोज़ शाह कोटला स्टेडियम, इसको रीनेम करके क्या कर दिया है? तो इसका नाम बदल के कर दिया है Arun Jaitley stadium. Next is first Indian women foreign minister. तो पहली इंडियन वुमेन जो फॉरेन मिनिस्टर थी तो ये थी मिसेस इंदिरा गांधी। अगला है 90 ईस्ट रिज लाइज इन, तो ये कहाँ है? ये इंडियन ओशन में है। Narendra Modi receive which award, तो जो हमारे पीएम है नरेंद्र मोदी, इनको कौन से अवार्ड मिले थे? तो इनको काफ़ी सारे अवार्ड मिले थे 2019 में। तो जनवरी 2019 में पीएम मोदी को सबसे पहली बार फिलिप्स कोटलर प्रेसिडेंशियल अवार्ड मिला था, ठीक है। और भी बहुत सारे अवार्ड मिले थे इनको। नेक्स्ट है under which scheme womens were given free free cylinder. So this scheme was Pradhan Mantri Ujjwala Yojana PMUY, ठीक है। इसमें वुमेन्स को फ्री सिलेंडर मिल रहा था। Next is which minimum energy is required by reactant for reaction to start. कौन सी वो उस एनर्जी को क्या बोलते हैं बेसिकली ये पूछा है हमसे, जो मिनिमम एनर्जी रिक्वायर्ड होती है किसी भी रिएक्शन को स्टार्ट करने के लिए, तो उसको हम बोलते हैं एक्टिवेशन एनर्जी। अगला है who is going to publish the writing of Guru Nanak writing on his fifty fifth anniversary. तो गुरु नानक जी की जो भी राइटिंग्स थी और उनकी एनिवर्सरी थी 2020 में फाइव हंड्रेड एंड फिफ्टीथ एनिवर्सरी, तो इस पर पब्लिश करने वाले थे। तो ये कौन पब्लिश करता है? यूनेस्को। जो यूनेस्को है वो पब्लिश करने वाली थी इनकी सारी राइटिंग, वो भी अलग अलग लैंग्वेजेस में। अगला है mission launched by Indian Navy to bring Indian from other country. तो ये कौन सी मिशन थी? ये थी मिशन समुद्र सेतु।
David Copperfield is related to which field? तो ये कौन से फील्ड से रिलेटेड है? ये एक राइटर है। अगला है Zika virus is named after forest in the country it's originated. What is the name of country? ये भी एक तरीके से बोल सकती हूँ मैं, डिफिकल्ट लेवल क्वेश्चन था। तो जो जीका वायरस था ये एक कंट्री में ओरिजिनेट हुआ था, तो ये इसका नाम उस फॉरेस्ट के ऊपर रख दिया था। तो हमसे ये पूछा है कि ये कौन सी कंट्री में ओरिजिनेट हुआ था, तो ये युगांडा में पाया गया था सबसे पहले। अगला है when we add a impurity to a semiconductor it is known as. किसी सेमीकंडक्टर में हम इम्प्योरिटी ऐड करते हैं तो उसको हम बोलते हैं doping. Next is Macintosh was manufactured by. तो ये एप्पल ने मैन्युफैक्चर किया था, एक तरीके से एप्पल का ये प्रोडक्ट है। अगला है in which plan was demand of partition accepted. तो कौन से प्लान में जो पार्टीशन का डिमांड था वो एक्सेप्ट किया गया था, तो ये था माउंट बैटन प्लान। नेक्स्ट है which of the following have won two times Nobel Prize in physics. तो ये थे जॉन बेडिन, इनको दो बार नोबेल प्राइज़ मिला है फिजिक्स में। तो अभी ऑलमोस्ट 200 क्वेश्चंस हम कंप्लीट कर चुके हैं। तो अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ उसको लाइक भी कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना ताकि और भी MNS से रिलेटेड जो भी अपडेट्स मैं डालूँ आपको मिल जाए। So next question is first temple which was constructed out in a single rock. एक सिंगल रॉक से ये पूरा टेम्पल कंस्ट्रक्ट किया गया था, ये कौन सा टेम्पल था? सो, ये है कैलाश टेम्पल। नेक्स्ट है minimum forest cover required for maintaining ecological balance. तो इकोलॉजिकल बैलेंस मेंटेन करने के लिए कितना मिनिमम फॉरेस्ट कवर होना चाहिए? तो 33% होना चाहिए। अगला है pitch of the sound depend upon. Pitch किस पे डिपेंड करती है? फ्रीक्वेंसी पे। नेक्स्ट है what is the basic unit of Excel in which you write is called. तो ये भी कंप्यूटर का बेस्ड क्वेश्चन, ठीक है, इस टाइप के क्वेश्चन बहुत सारे आए थे। तो जो एक्सेल सीट होती है उस पर जो भी हम टाइप करते हैं तो उसको एक एक डब्बे को हम सेल बोलते हैं, ऐसे करके शीट आती है, ठीक है, उसमें ऐसे ऐसे रहता है, ऐसे पूरा बड़ा सा ही पेज रहता है, कॉलम कॉलम सा। बेसिकली मार्क्स वगैरह जो हमारे बनाने होते हैं ना, तब टीचर्स यही यूज़ करते हैं। अगला है anti satellite missile tested by Indian Navy. तो ये थी ए सैट मिसाइल, ठीक है, ये मिशन शक्ति के अंडर टेस्ट की गई थी। नेक्स्ट है ज़ीरो इन्वेंटेड बाय हुम। तो ये ज़ीरो इन्वेंट किया था मायोज ने।
अगला है Big Bang theory is related to. Big Bang theory किस चीज़ से रिलेटेड है? ओरिजिन ऑफ अर्थ से। अगला है First World War held in which year? कौन से ईयर में हुई थी? तो ये हुई थी नाइनटीन फोर्टी में, फोर्टीन में, ठीक है। और ये हुई थी ट्वेंटी एट जुलाई से लेके इलेवन नवंबर नाइनटीन एटीन, ये ईयर भी देख लेना। अगला है jute fibre is obtain from which part of jute plant? कौन से पार्ट से ऑब्टेन होता है जूट फाइबर? तो ये होता है स्टेम एंड आउटर स्किन से। अगला है from which part of seed water enter through? तो पानी जो होता है सीड के कौन से पार्ट से एंटर करता है? तो ये होता है micropyle. Next is neurotransmitter secretes from. Neurotransmitter कहाँ से सिक्रीट्स होते हैं? तो ये होते हैं प्री सिनेप्टिक न्यूरॉन से सिक्रीट होते हैं। Next one is aerobic respiration is, तो ये होता है कैटाबॉलिक रेस्पिरेशन। अगला है in if two species grow from one ancestor species that is called. अगर कोई दो स्पीसीज है वो किसी एक ही एंसेस्टर स्पीसीज से ग्रो हुए तो उसको हम बोलेंगे डाइवर्जेंट एवोल्यूशन। एवोल्यूशन के काफ़ी सारे क्वेश्चंस देखने को मिले थे इस बार। अगला है in 2019 US men open was won by. 2019 का यूएस मेन ओपन किसने जीता था? तो ये था राफेल नडाल ने। इनका नाइनटीन्थ ग्रैंड स्लैम टाइटल था और फोर्थ यूएस ओपन टाइटल था। Which country have longest constitution? तो किस कंट्री की लॉन्गेस्ट कॉन्स्टिट्यूशन है? हमारे इंडिया की। अगला है oldest public bank in India. Oldest public bank जो है वो है इलाहाबाद बैंक। अगला है which of the following acid is used in battery? Batteries में कौन सी एसिड यूज होती है? तो ये होती है सल्फ्यूरिक एसिड। अगला है what is known as botanical snake? Botanical snake किसको बोला जाता है? तो टेरिडोफाइट्स को बोटानिकल स्नेक बोला जाता है। अगला है world smallest republic having land mass being only 21 kilometre is, तो ये है सैन मेरियो, ठीक है। इसका लैंड मास ओनली 21 किलोमीटर है, ये वर्ल्ड की स्मॉलेस्ट रिपब्लिक है। Next is yellowing leaves is due to, जो लीव्स होते हैं वो पीले पड़ जाते हैं, तो ये किसकी वजह से होता है? ये होता है लैक ऑफ आयरन, ठीक है, और इसको बोलते हैं क्लोरोसिस। अगला है Boston Tea Party is related to the freedom struggle of which country? तो ये अमेरिका ब्रिटेन जो थी इनकी फ्रीडम स्ट्रगल का था, इसको बॉस्टन टी पार्टी बोलते हैं। टी पार्टी क्यों बोलते हैं? इन्होंने सारी चाय पत्ती जो थी वो नदी में फेंकना स्टार्ट कर दी थी, तो इस, इसलिए इसका नाम ऐसा टी पार्टी पड़ गया था। Next one is seminiferous tubules has which cells? Seminiferous tubules में कौन से सेल्स होते हैं? तो इसमें होते हैं सर्टोली सेल्स।
नेक्स्ट है electrons in same orbit are differentiated by. जो इलेक्ट्रॉन्स है अगर सेम ऑर्बिट में ही है तो उनको कैसे डिफ्रेंशिएट करते हैं? स्पिन क्वांटम नंबर से। Spin quantum number is the fourth quantum number that differentiate two electrons in the same orbit. Next one is monument on the earth which is visible from moon. तो यह है ग्रेट वॉल ऑफ चाइना, ये मून से भी विजिबल होता है। Next is impurity added in the semiconductor to increase its conductivity is called. तो ये भी दो सेट में क्वेश्चंस आए थे, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं? Doping of semiconductor. Collision of molecules occur in when the molecule of the matter is not in a proper state. जब किसी प्रॉपर स्टेट में नहीं होता है तभी कोलिजन ऑकर होता है मॉलिक्यूल्स में। अगला ये भी इसी टाइप का कुछ था, रीजनिंग टाइप का, ठीक है, देख लेना। Before life established on earth its nature was reducing. Name the organism which turn earth nature oxidising. तो बोल रहा है जब लाइफ नहीं थी अर्थ पे तो अर्थ का जो नेचर था वो था रिड्यूसिंग, ठीक है। और ये कौन सा ऑर्गेनिज्म जो था जिसकी वजह से अर्थ का जो नेचर है वो ऑक्सीडाइजिंग हो गया, तो यह है cyanobacteria. Next is paper chromatography is based on which principle. कौन सी प्रिंसिपल पे बेस्ड है पेपर क्रोमेटोग्राफी? तो यह है the principle behind the paper chromatography is that the most suitable substance move further on the filter paper that least soluble substance. तो जो जितना सॉल्यूबल होगा वो ऊपर जाएगा, तो इस चीज़ के प्रिंसिपल पे बेस्ड है। Next is bone marrow is not present in, तो एव्स में बोन मैरो नहीं होता। Next question is method use to separate methanol and acetone. Acetone और मिथेनॉल को सेपरेट करने के लिए कौन सा मेथड यूज होता है? Acetone has a boiling point of 60 degree Celsius whereas methanol has a boiling point of 65 degree Celsius. तो एसीटोन का इतना बॉइलिंग पॉइंट होता है और मिथेनॉल का 65, ठीक है। तो ये जो दोनों हैं ये फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन से ही सेपरेट होते हैं। Next is same number of neutron is called, जिसमें सेम नंबर ऑफ न्यूट्रॉन होता है उसको आइसोटोप्स बोलते हैं। नेक्स्ट है Ellora cave painting was related to, तो एलोरा केव पेंटिंग जो थी ये बुद्धिज़्म से रिलेटेड थी, ठीक है, inspired by Buddhism. Next is least paramagnetic material is, जो लीस्ट पैरामैग्नेटिक है वो मैंगनीज है। ये भी हो सकता है कि ऑप्शन में मैंगनीज ना आए तो आप उस हिसाब से देखोगे कि लीस्ट पैरामैग्नेटिक कौन है। Who painted the Starry Night? The Starry Night जो ये पेंटिंग है किसने पेंट की थी? तो ये की थी विंसेंट वैन गॉफ ने। Again it's a reasoning question based on number pattern. यहाँ पे आप देख सकते हो टेन सॉरी एटी है और यहाँ पे टेन माइनस हुआ सेवेंटी, देन अगेन टेन माइनस हुआ सिक्सटी। यहाँ पे टेन है, फाइव प्लस हुआ फिफ्टीन, देन अगेन यहाँ पे फाइव प्लस होगा तो आ जाएगा twenty. Next is how many number in postal pin code, कितने नंबर होते हैं? तो छः नंबर का होता है, six digit.
Next is method use to separate very minute solid particle from liquid. तो लिक्विड से बहुत ही माइन्यूट छोटे छोटे जो सॉलिड पार्टिकल्स होते हैं उनको रिमूव करने के लिए कौन सा मेथड यूज़ किया जाता है? तो वो होता है फिल्ट्रेशन। अगला है which is more stable, ortho और पैरा हाइड्रोजन। तो क्वेश्चन ना इस टॉपिक से रिलेटेड था, ऑर्थो और पैरा हाइड्रोजन से, और क्या स्टेबिलिटी है उसके ऊपर ऑर्डर दिया हुआ था। तो मैं बता देती हूँ आपको कि ऑर्थो जो होता है वो ज़्यादा स्टेबल होता है पैरा फॉर्म से, ठीक है, एट या above room temperature. Room temperature या रूम टेम्परेचर से अबव पे ऑर्थो ज़्यादा स्टेबल होता है, लेकिन लो टेम्परेचर जब होता है तो पैरा ज़्यादा स्टेबल होता है, ठीक है। नेक्स्ट है which country is the largest producer of iron ore. तो एक देखो ये क्वेश्चन आया था, यहाँ पे कंट्री पूछा है, और एक सेट में आया था हमारे इंडिया का स्टेट पूछा था कि कौन सा स्टेट है largest producer of iron ore, ठीक है। तो कंट्री बोला है तो इसके हिसाब से ऑस्ट्रेलिया है। अगला है down process use for extraction of. Down process किस चीज़ के इस एक्सट्रैक्शन के लिए यूज़ होता है? तो ये sodium from molten sodium chloride. तो मॉल्टन सोडियम क्लोराइड से सोडियम को एक्सट्रैक्ट करने के लिए ये प्रोसेस यूज़ होता है। अगला है डीएनए सेपरेटेड थ्रू। डीएनए कैसे सेपरेट होता है? सेंट्रीफ्यूगेशन से। Ozone layer restrict which ray. ये क्वेश्चन पहले भी आ चुका है, इट्स अ रिपीटेड क्वेश्चन। तो ये होता है अल्ट्रावायलेट को रिस्ट्रिक्ट करता है ozone layer. Next is optical instrument where a thin glass is used. वो क्यों यूज़ होता है ऐसा पूछा था, तो टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के लिए। अगला है Hunter commission was related to. Hunter commission जो है ये किस चीज़ से रिलेटेड है? तो ये जलियांवाला बाग मैसेकर जो है उस चीज़ से रिलेटेड है। हिस्ट्री के काफ़ी क्वेश्चंस इस बार देखने के लिए मिले थे, तो आप हिस्ट्री पे थोड़ा सा ज़्यादा पढ़ना। अगला है when earth rotate what remain constant. जब अर्थ रोटेट करता है क्या कांस्टेंट रहता है? तो एंगुलर मोमेंटम जो होता है वो कांस्टेंट रहता है। Next is how many hour before election campaign has to stop. Election campaigns जो होते हैं वो कितने घंटे पहले स्टॉप हो जाने चाहिए इलेक्शन से? तो ये जो होता है फोर्टी एट आवर्स पहले स्टॉप हो जाना चाहिए, which is two day before voting day, ठीक है। इसको बोलते हैं साइलेंस पीरियड। ऐसे भी क्वेश्चन आ सकता है इस बार कि साइलेंस पीरियड किसको बोलते हैं, ये साइलेंस पीरियड क्या होता है। Okay, next one is which organelle in the cell other than nuclei contain DNA. तो कौन से ऑर्गेनेल में न्यूक्लियाई के अलावा डीएनए होता है? तो माइटोकॉन्ड्रिया में डीएनए होता है।
Next is what is the symbol of W W F? W W F है वर्ल्ड वाइल्ड फंड। इसका सिंबल क्या है? तो इसका सिंबल है giant panda. Next is who give the principle of sovereignty? तो ये किसने दिया था? तो ये दिया था जीन बॉर्डन ने, ठीक है। जो original theoretical model of state sovereignty था वो इन्होंने दिया था। और ये कब दिया था इन्होंने? अराउंड 1576 में। Next is Satish Dhawan space centre is in, ये कहाँ पे है? तो ये श्रीहरिकोटा में है। श्रीहरिकोटा कहाँ है? आंध्र प्रदेश में। Next one is famous basketball player die due to corona virus. अभी देखो दो क्वेश्चन यहाँ से बने थे, एक आया था फेमस बास्केटबॉल प्लेयर जिनकी रिसेंटली डेथ हुई है, तो वो थी कोब ब्रायंट, उनकी डेथ हुई थी हेलीकॉप्टर उनकी क्रैश होने की वजह से। बट यहाँ पे पूछा है कोरोना वायरस से किसकी डेथ हुई थी, तो ये थे David Edward and Lee Green. Next है from space which colour of atmosphere appear to the astronaut. तो एस्ट्रोनॉट को कौन सा कलर का दिखता है स्पेस से एटमॉस्फेयर? तो ब्लैक दिखता है। अगला है who is the author of the book one life is not enough. ये जो बुक है इसके ऑथर कौन है? नटवर सिंह। नेक्स्ट है which state has highest population density. तो ये है बिहार, बिहार की हाईएस्ट पॉपुलेशन डेंसिटी है। सेकंड है वेस्ट बंगाल की। Next one is the world highest and longest glass bottom bridge has opened in which country. किस कंट्री में वर्ल्ड की highest and longest glass bottom bridge open हुई है? तो वो है चाइना में। Next is Swayam Prabha is related to which ministry. ये जो स्वयं प्रभा है किस मिनिस्ट्री से रिलेटेड है? तो ये ministry of human resource development से रिलेटेड है। Next is human right days. Human right days कब आता है? ये आता है टेन दिसंबर को। नेक्स्ट है Abhinav Bindra associated with which sports. Abhinav Bindra जो है किस स्पोर्ट्स से रिलेटेड है? तो ये शूटिंग से रिलेटेड है। इन्होंने नाइन मेडल्स भी जीते हैं कॉमनवेल्थ गेम्स में एंड तीन गोल्ड मेडल भी जीते हैं एशियन गेम्स में। नेक्स्ट है flying Sikh of India. Flying Sikh of India किसे बोला जाता है? मिल्खा सिंह को द फ्लाइंग सिख का नाम दिया गया था and he was introduced to sports via Indian Army. Okay, next is Truth Love and a Little Malice is written by. ये बुक किसने लिखी थी? तो ये लिखी थी खुशवंत सिंह ने। Next one is logarithm table was invented by. Logarithm table किसने इन्वेंट किया था? तो एक स्कॉटिश मैथमेटिशियन थे जॉन नाइपर, इन्होंने इन्वेंट किया था। अगला है director of the film Titanic. तो इनका नाम था जेम्स कैमरॉन एंड ये भी एक टाइप से मैं कह सकती हूँ डिफिकल्ट लेवल क्वेश्चन था।
Next is single citizenship means. Single citizenship मतलब क्या होता है? तो ऐसे तो नहीं पूछा होगा ऑब्वियसली क्वेश्चन, इससे कुछ रिलेटेड आया होगा। तो सिंगल सिटीजनशिप क्या होता है आप वही जान लो। तो जो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया है वो सिंगल सिटीजनशिप देता है लोगों को कंट्री के, ठीक है। सो इसमें है क्या कि all the people irrespective to the state और territories in which they reside are the citizenship, are the citizen of the country. कहीं पे भी रहते हैं वो इंडिया के सिटीजन है। Next is full form of E in email. Email जो होता है उसमें ई का फुल फॉर्म क्या होता है? Electronic, electronic mail. Next is LAC separate which country. तो एल ए सी जो है ये कौन सी कंट्री को सेपरेट करता है? तो एल ओ सी में, एल ओ सी होता है लाइन ऑफ कंट्रोल और एल ए सी होता है लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल। तो ये इंडिया को, India control territory from Chinese control territory, इन दोनों को सेपरेट करता है, मतलब इंडिया और चाइना को। अगला है who is the chairman of National Human Right Commission. इसके चेयरमैन है H L Datta, Dattu. Next is internal resistance of a cell is the resistance of, तो किस चीज़ का रेजिस्टेंस होता है वो? इलेक्ट्रोलाइट ऑफ द सेल का। नेक्स्ट वन इज, ये एक रीजनिंग का क्वेश्चन था, ठीक है, you have to solve it. Anurag pointed to a girl and said that girl is the daughter of only child of my father. How is she related to Anurag's wife? तो जैसे बोला मैंने, ये ब्लड रिलेशन वाला हो गया और नंबर वाला, इन दो टाइप के ज़्यादा क्वेश्चंस आते हैं। एंड सिटिंग अरेंजमेंट, इन तीन टाइप की ही रीजनिंग्स आती है ज़्यादा। तो अगर आपको रीजनिंग पढ़ना भी है तो आप ऐसे ही पढ़ना, वैसे हर पेपर में रीजनिंग आने के लिए भी नहीं मिलती, तो अगर आप छोड़ना चाहते हो इस टॉपिक को तो छोड़ भी सकते हो। Next is Sattriya is a classical dance of which state. Sattriya जो है ये किस स्टेट का क्लासिकल डांस है? तो ये आसाम का है, ठीक है। बीहू जो है यहाँ का फोक डांस है। क्लासिकल डांस और फोक डांस डिफरेंस होता है, आपको ये पता रखना है। Next is the coldest planet in the solar system. तो ये है नेपट्यून, क्योंकि ये सन से काफ़ी ज़्यादा दूर है इसलिए कोल्डेस्ट है। अगला है the brightest and the hottest planet of the solar system. तो ये है वीनस, ठीक है, ये हॉटेस्ट प्लैनेट है सोलर सिस्टम का। Buenos Aires is the capital of which country? Buenos Aires किस कंट्री का कैपिटल है? तो ये है capital of Argentina. Next is national animal of Australia. तो ऑस्ट्रेलिया का नेशनल एनिमल है red kangaroo.
Next one is which ecology has the largest primary productivity. किस इकोलॉजी में लार्जेस्ट प्राइमरी प्रोडक्टिविटी होती है? तो the highest net primary productivity in the terrestrial environment occur in swamps and marshes and tropical rain forest, the lowest occur in desert. तो लोएस्ट प्रोडक्टिविटी होती है डेजर्ट में और हाईएस्ट होती है tropical rain forest and marshes में। नेक्स्ट है first South Asian nation to introduce e passport. E passport किसने इंट्रोड्यूस किया था? बांग्लादेश ने। और ये साउथ एशिया का फर्स्ट है, पूरे वर्ल्ड का फर्स्ट नहीं है। अगर पूरे वर्ल्ड से कंपेयर किया जाए तो ये वन हंड्रेड नाइनटीन्थ कंट्री है जिसने ई पासपोर्ट प्रोवाइड करना चालू किया है। नेक्स्ट है फर्स्ट फीमेल इलेक्शन कमीशन, तो ये है V S Ramadevi. What is germ plasm? Germ plasm क्या होता है? Germ plasm are the living genetic resource such as seed और tissue that maintain for the purpose of animal and plant breeding. तो जर्म प्लाज्म जो होती है लिविंग जेनेटिक रिसोर्स होते हैं, ठीक है, सीड्स के या टिश्यू के, जो कि ब्रीडिंग के लिए काम आए जाते हैं और रिसर्च पर्पस के लिए भी। Single bond is rotated which is formed. Single bond को रोटेट करने से क्या फॉर्म होता है? तो क्या फॉर्म होता है? Conformational isomers. When stem modifies and work like leaf for respiration, तो इसको क्या बोलते हैं? फाइलोक्लैट्स। ये होते हैं जो स्टेम मॉडिफाई कर जाते हैं, एज अ लीव वर्क करने लगते हैं रेस्पिरेशन के लिए। Next one is Raslila is a popular in which state? Raslila कौन से स्टेट में पॉपुलर है? उत्तर प्रदेश में। The world's first floating nuclear reactor is launched by which country? तो ये रशिया ने लॉन्च किया है। ये एक फ्लोटिंग न्यूक्लियर रिएक्टर है और ऐसा वर्ल्ड में फर्स्ट टाइम हुआ है। नेक्स्ट है in which games the word bunker is used. ये जो वर्ड बंकर है ये कौन से गेम में यूज़ होता है? तो ये पोलो में यूज़ होता है। ये स्पोर्ट्स की टर्मिनोलॉजी जो होती है आपको याद करनी है। Next is first female governor of India, तो ये थी सरोजिनी देवी। नेक्स्ट है पीएम कृषि संपदा योजना इज रिलेटेड टू, ये कौन सी मिनिस्ट्री से रिलेटेड है? तो मिनिस्ट्री ऑफ फूड प्रोसेसिंग से रिलेटेड है। नेक्स्ट है DRDO chairman is awarded by, जो डीआरडीओ के चेयरमैन है उनको किस चीज़ से अवार्ड किया? अब आप मुझे नीचे ये कमेंट करके बताओगे कि डीआरडीओ के चेयरमैन कौन है, उनको अवार्ड क्या मिला है। मैं बताती हूँ, honorary fellowship by Royal Astronautical Society of UK, ये उनको अवार्ड मिला है, पर उनका नाम क्या है you have to comment and tell me. Next is the focal length of a convex mirror is 50 centimetre, what will be its power. Focal length है एक कन्वेक्स मिरर का दिया हुआ है 50 सेंटीमीटर, ऐसे छोटे से न्यूमेरिकल्स ही आते हैं, कुछ ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं आते। तो उसका पावर क्या है? तो उसका पावर होगा माइनस टू डी।
अब इंग्लिश के क्वेश्चंस है कुछ। तो ये सारे वर्ड्स आए थे स्पेलिंग करेक्शन के लिए, ठीक है। यहाँ पे तो ऑब्वियसली मैंने सही लिखा है। तो स्पेलिंग करेक्शन आपका तभी ठीक होगा अगर आप डेली वोकेबलरी पढ़ते हो, तो आपको देख के पता चल जाएगा कि कौन सा वर्ड इसमें से रॉन्ग लिखा हुआ है। ये सारे भी स्पेलिंग करेक्शन के थे, एब्रीविएशन, एग्नोस्टिक, ब्यूगल, रेनेसेंस। यहाँ से अब सिनोनिम था, ये वर्ड था सिनोनिम के लिए आया हुआ था अमालगमेट, ठीक है। इसकी मीनिंग होती है to join something to form a single organisation या ग्रुप। नेक्स्ट है कैलस, इसकी मीनिंग होती है हार्ड या cruel. Next word is earnest, इसकी मीनिंग होती है सीरियस या solemn. Next is agnostic, it's a one word substitution. Agnostic meaning होता है one who is not sure about the existence of God, कोई ऐसा पर्सन जो गॉड की एग्जिस्टेंस पे बिलीव नहीं करता हो या श्योर नहीं हो उसके बारे में, ठीक है, तो उसको हम एग्नोस्टिक बोलते हैं। अगला है फ्रूगल, जिसका मीनिंग होता है avoiding unnecessary expenditure either of money और of anything else which is used और कंज्यूम्ड, ठीक है, एक तरीके से अवॉइडिंग वेस्ट, पैसा आप ज़्यादा खर्च नहीं कर रहे हो तो उसको फ्रूगल बोलेंगे। ये भी वन वर्ड सब्सटीट्यूशन है। नेक्स्ट है एंटोनिम, लाइबिलिटी का एंटोनिम होता है एसेट, ठीक है। रिकैल्सिट्रेंस, इसका एंटोनिम होता है स्टबन। ये भी रीजनिंग था, ये मुझे एक्चुअली पीछे स्लाइड में ही ऐड करना था बट ये गलती से यहाँ पे आ गया, तो मैं रीड कर देती हूँ एक बार। Introducing a man, a woman said he is the son of the brother of my mother, how the man belong to the woman. तो ये उसका ब्रदर हुआ।
Set off.
Okay, आप एक बार खुद भी सॉल्व करके देख सकते हो, इसको पॉज कर लो, क्वेश्चन रीड करो और सॉल्व कर लो। नेक्स्ट है एम्बीडेक्स्ट्रस। एम्बीडेक्स्ट्रस का मतलब होता है ऐसा पर्सन जो दोनों हाथों से लिख सकता है। बिग फिश ये एक इडियम था, इसका मतलब होता है एन इम्पॉर्टेंट और इन्फ्लुएंशियल पर्सन, ठीक है, कोई ऐसा पर्सन जिसका बहुत ही इंपॉर्टेंस है या इन्फ्लुएंस है तो उसको हम बिग फिश बोलते हैं। Next is one who never fail और मेक मिस्टेक, ये भी वन वर्ड सब्सटीट्यूशन है तो उसको बोलते हैं infallible. Hand in mouth, it's a idiom, इसका मतलब होता है to have just enough money to survive, सिर्फ इतने ही पैसे है कि तुम जिंदा रह सकते हो, कुछ लग्जीरियस काम नहीं कर सकते अपनी लाइफ में, तो वैसे सिचुएशन को बोलेंगे hand in the mouth. Next है ये ऑड वन आउट है, ounce, dollar, euro and peso, इसमें से ऑड क्या है, तो इसमें से आउंस जो है ये ऑड है क्योंकि ये एक वेट नापने की चीज़ है, बाकी सब करेंसी है। Next is Delhi, UP, Haryana and Maharashtra, तो इसमें ऑड वन आउट है दिल्ली क्योंकि दिल्ली एक यूनियन टेरिटरी है, बाकी सब स्टेट्स हैं।
नेक्स्ट है, ये भी ऑड वन आउट है, tortoise, crab, frog and fish. तो फिश इसमें से ऑड है। नेक्स्ट वर्ड है फ्लमॉक्स्ड। इसकी मीनिंग होती है to make one irritated, to be puzzled. किसी को इरिटेट करना या पजल में डालना, मतलब कंफ्यूज कर देना एक तरीके से, तो उसको बोलेंगे फ्लमॉक्स्ड। नेक्स्ट इज पॉसिटी। इसका हमसे एंटोनिम पूछा गया था, तो इसका एंटोनिम होता है समथिंग दैट इज सफिशिएंट, कुछ ऐसा जो सफिशिएंट हो। तो इसका मीनिंग क्या हुआ, कुछ ऐसा जो बहुत ही स्मॉल अमाउंट में हो, ठीक है। नेक्स्ट इज, ये इडियम था वेयर हर्ट ऑन स्लीव्स। इसका मीनिंग बताना है हमें, ऑप्शंस दिया रहता है आपको, उसमें से मीनिंग सेलेक्ट करना होता है, ठीक है। एक्सपोजिंग आवर ट्रू इमोशन, ये होता है इसका मीनिंग। नेक्स्ट है एंटोनिम, यह है नेपोटिज्म वर्ड, इसका एंटोनिम होगा इम्पार्शियल, तो इसकी मीनिंग हो जाएगी पार्शियल। अगला idiom bore the palm. Bore the palm मतलब होता है to win reward. Again idiom carrot and stick policy, तो इसकी मीनिंग होती है combination of reward and punishment to induce a desire behaviour. Next है idiom heart to heart talk, जिसका मतलब होता है honest about their feelings. Renaissance, इसका सिनोनिम आया था, तो इसका मतलब होता है रीबर्थ। नेक्स्ट है कॉनिशियर, इसका मतलब होता है एक्सपर्ट या experienced. Word having two meaning, तो इसको बोलते हैं हम एम्बिगुअस। ये वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन है। One who criticise someone by writing article about him और हर, तो उसको हम बोलते हैं लैम्पून। अब कुछ फिल इन द ब्लैंक्स थे। The first world war was dash in 1914, तो यहाँ पे क्या आएगा, बिगिन, बिगन या बिगिन। तो इसका करेक्ट आंसर होगा बिगैन, ठीक है। Next is the old man was very weak to open door. मैंने आंसर ही बोल दिया, वेरी होगा, ठीक है। The old man was very weak to open the door. Next is you haven't had your lunch yet, dash you, are you, aren't you, have you या हैवेंट यू। तो इसका होगा, सो इसका करेक्ट आंसर होगा have you. Okay. Next is this is the cow dash milk is sweet, whom, whose, that या हु। इसका करेक्ट आंसर होगा second one, whose milk is sweet.
नेक्स्ट है dash of the three candidates are perfect, none, either या नाइदर। तो यहाँ पे होगा none, none of the three candidates are perfect. Next है ये एक इडियम है गिफ्ट ऑफ द गैब, ठीक है। इसका मतलब होता है someone who has the ability to speak well, कोई ऐसा पर्सन जो बहुत ही अच्छे से बोल पाता है उसको बोलते हैं उसके पास गिफ्ट ऑफ गैब है। Next is rift in the lute, ये भी इडियम है। इसका मतलब होता है अ स्मॉल प्रॉब्लम और flaw in something that jeopardize the whole, किसी पूरी चीज़ को ख़राब कर दिया किसी छोटे से प्रॉब्लम ने, ठीक है। नेक्स्ट इज, ये मीनिंग आया था look for and look after में क्या डिफरेंस होता है, ठीक है। तो लुक फॉर मतलब होता है सर्च करना एंड लुक आफ्टर मतलब होता है टेक केयर करना। इसी तरीके से देयर एंड देयर के लिए भी आया था। तो जो देयर होता है इसकी मीनिंग होती है ऑपोजिट ऑफ हेयर, ठीक है, जैसे किसी प्लेस को बोल रहे हैं। और जो ये वाला देयर होता है जिसमें आई आता है इसको इसलिए यूज़ करते हैं जब हम किसी को इंडिकेट करते हैं कि ये किसी चीज़ से या किसी से बिलोंग करता है। अगला इसी तरीके से आया था लूज एंड लूज, तो जिसमें डबल ओ होता है ये एक तरीके से एडजेक्टिव होता है जो बताता है कि ये बहुत टाइट नहीं है, ठीक है। और ये जो लूज है ये एक वर्ब है जिसका मीनिंग होता है किसी का लॉस हुआ है तो वो, ठीक है। अगला है पुट इन एयर, इसका मतलब होता है टू थिंक और behave as thought one is superior to other और better than one really is. तो ऐसे बिहेव करना कि तुम किसी और से सुपीरियर हो या तुम मुझसे अच्छे हो, तो ऐसे में पुट ऑन एयर बोला जाता है। Next is one who can use both hand with ease, तो उसको हम बोलते हैं एम्बीडेक्स्ट्रस। अगला है इडियम डोल ड्रम, इसका मतलब होता है डिप्रेस्ड या dull. Next is thing which can be eaten is called, so इतना इजी क्वेश्चन भी आया था, इसको हम क्या बोलते हैं, इडिबल। अगला है पुट हैंड इन प्लॉ, इसका मतलब होता है टू सेट टू वर्क या टू बिगिन और गेट बिजी वर्किंग, काम को चालू कर देना तो उसको बोल सकते हैं पुट हैंड इन प्लॉ। अगला है person who don't believe in God, ऐसा पर्सन जो गॉड पे बिलीव नहीं करता है तो उसको हम बोलते हैं अथीस्ट। अब आप मुझे कमेंट करके नीचे बताना जो ऐसा पर्सन जो गॉड पे बिलीव करता है हम उसको क्या बोलते हैं। जो बिलीव नहीं करता उसको तो अथीस्ट बोलते हैं, बट जो बिलीव करता है उसको क्या बोलते हैं। Okay, next is all that glitter is no gold, it's a idiom. इसका मतलब होता है something that look good from the outside may actually be bad. बाहर से वो चमकता हुआ अच्छा दिख रहा है हमें, लेकिन अंदर से वो ख़राब भी हो सकता है, ठीक है। नेक्स्ट इज टैंटामाउंट, ये वर्ड था, इसका मीनिंग होता है equivalent. Next is one who does a thing for pleasure and not for profession, तो ऐसे पर्सन को बोलते हैं हम एमेच्योर।
Next one is one who hate mankind, तो इसको हम बोलते हैं मिसएंथ्रोप। ऐसे पर्सन को मिसएंथ्रोप बोलते हैं। वन हु कलेक्ट कॉइन, वैसे पर्सन को हम बोलते हैं numismatics. Green eyed, it's a phrase, इसका मतलब होता है जेलस या एनवियस। किसी से आप जल रहे हो तो उस वक्त बोल सकते हैं green eyed. Cast a pearl before swine, तो इसका मतलब होता है offer a valuable thing to the people who do not appreciate them. किसी पर्सन को हम ऐसी वैल्यूएबल चीज़ दे रहे हैं बट वो फिर भी उसको अप्रिशिएट नहीं कर रहा, तो तब बोल सकते हैं cast pearl before swine. Next है, ये भी वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन है, one who enjoy pains by hurting himself. कोई ऐसा पर्सन जो खुद को हर्ट करके उसको एंजॉय मिलता है, तो वैसे पर्सन को हम बोलते हैं मैसोचिस्ट। नेक्स्ट है फॉरबिडन, ये वर्ड आया था। फॉरबिडन मतलब होता है नॉट अलाउड या specifically disallowed. Question active and passive voice पे आए थे, आपको भी पता है एक्टिव एंड पैसिव वॉइस के क्वेश्चंस काफ़ी लंबे होते हैं, तो याद नहीं आया था, बट आपको ये टॉपिक करना है इसलिए मैंने यहाँ लिख दिया। सो ऑलमोस्ट हमने 300 प्लस क्वेश्चंस करे इस वीडियो में। अगर आपने नोट्स बनाया होगा तो आपको पता होगा। इनकेस आपने नोट्स नहीं भी बनाया है तो आप इस वीडियो को ही दो तीन बार देख लेना, तो आपको सारे क्वेश्चंस याद हो जाएंगे। I know अभी लास्ट टाइम में आपके पास टाइम नहीं होगा नोट्स बनाने का, तो आप वीडियो रखो अपने पास और इसी को दो तीन बार देख लेना, तो उससे भी आपकी काफ़ी हेल्प हो जाएगी, क्योंकि जैसे मैंने बीच में ही आपको बताया था ये रिपीट क्वेश्चंस आते हैं MNS में। सो अगर आप इस वीडियो के सारे क्वेश्चंस अच्छे से कर लोगे तो आपकी काफ़ी हेल्प होगी एग्जाम्स में। ओके, सो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ इसको लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना अगर न्यू हो तो, और इस वीडियो को जितना हो सके शेयर करना। So thanks for watching and I really hope कि आपको इस वीडियो से काफ़ी हेल्प मिले एग्जाम में।